जासी के मौरानीपोर तैसील अंतरगर्थ आने वाले गिराम हर पुरा में गिरामीन पिछले कई वरसों से पानी की समस्या से जूज रहे हैं जिसे नाराज गिरामीनों ने सरकार से गाउं में पेजल की उचित विवस्था कराय जाने की मांग की है बताया गया है कि गाउं के एक ओर खेतों में दो प्राइविट बोर के माध्यम से लोग दैनिक दिंचर्या एवं अन्य जरूरतों के लिए पानी भरते हैं ग्रामीनों ने बताया कि गाउं में जो भी सरकारी हैंड पंप और कुए बने हुए हैं वो सब सूक चुके हैं इसके साथ ही गाउं में पीने के पानी के लिए कोई और साधन उपलब्द नहीं हैं जब तक खेतों में फसल लगी हुई है इनमें बोरिंग के माध्यम से ग्रामीनों को पानी प्राप्त हो रहा है फसल कट जाने के बाद ग्रामीडों को पानी के लिए कई किलो मीटर दूर जाकर पानी लाना पड़ता है ग्रामीडों ने बताया कि जल संकट के चलते ना तो बच्चे स्कूल जा पा रहे हैं ना ही लोगों को समय पर अपने ग्रहकारियों को निपचाने का समय मिल पा रहा है। इसके साथ ही गाउं में बड़े हो रहे बच्चों को लेकर भी बुज़ुर्ग काफी चिंतित हैं। क्योंकि पानी ना होने से दूसरे गाउं के लोग गाउं वालों से विवा करने को तैयार नहीं। ग्रामीरों ने सरकार से गाउं में पेजल की उचित विवस्था बनाए जाने की मांग की है। पानी के साथ बहुत परिसानी हैं। मिलना दूसरे गाउं से ले हराना पड़ता है। सब्सक्राइब पानी नहीं है जो सेट को है मौ के अग्रवाल को सो उसे पानी पीगात थोड़ा बहुत जैसे में लगाओ और वही में लड़ाई होती है सबस्क्राइब ना टेकाने साथी सुदा कर पाओ पानी नहीं तो कुछ नहीं है साफ फसल है जी के बोर पर जास बोई बतकाओ का प्यादा जैसे माली जाये के हमारे यहां पानी नहीं है जी मारानी पुर के रहने वाले का बोर है अगर कि यह सुवाय सुवाय नहीं आए यहां खेत पर उनोंने ताला नहीं खोला तो पानी हम लोगों को नहीं मिलेगा अगर जी ताला खोलते हैं तो पानी मिल जाएगा चूंकि अगर 11 वजे लाइट चली गई तो फिर भी पानी नहीं मिलेगा तो हमको परोस के गाउं में जाना पड़ता है दूसरी गांव से पानी लाना पड़ता है इसलिए बहुत ज्यादा समझ्या है हर पौरा गाउं में और मानली जाएगा पानी नहीं मिला तो गायव बैल बच्री और हम लोग भी बहुत ज्यादा परेशान है जनभार में एक देडे लीडर पे टॉल मौरानीपुर से रवी परिहार की रिपोर्ट